क्या आप जानते हैं कि दो हज़ार बीस व इक्कीस के माइग्रेशन प्रोग्राम ने एक लाख साठ हज़ार की सीमा के मुकाबले एक लाख साठ हज़ार बावन स्थानों पर डिलीवरी की है, जिसमें ज़्यादातर परमानेंट रेजिडेंसी ग्रांट्स ऑनशोर उम्मीदवारों को दिए गए हैं। दो हज़ार उन्नीस व बीस में दिए गए एक लाख चालीस हज़ार स्थानों से इंटेक बढ़ गया है। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं खबर की कुछ हाइलाइट्स पर। Australia ने दो हज़ार बीस व इक्कीस प्रोग्राम ईयर में एक लाख साठ हज़ार परमानेंट रेजिडेंसी वीज़ा दिए। भारतीय Australia में परमानेंट माइग्रेंट्स के दूसरे सबसे बड़े सोर्स के रूप में उभरे। सरकार ने पच्चीस सालों में सबसे ज़्यादा पार्टनर वीज़ा ग्रांट किए। इमिग्रेशन मिनिस्टर एलेक्स हॉक ने कहा कि बॉर्डर रिस्ट्रिक्शंस और चल रहे हेल्थ क्राइसिस की वजह से वीज़ा प्रोसेसिंग में देरी के बावजूद दो हज़ार बीस व इक्कीस में माइग्रेशन की गिनती उम्मीद से ज़्यादा है। Australia का वेल मैनेज्ड माइग्रेशन प्रोग्राम ऐसे रिजल्ट देता है जो इकोनॉमिक रिकवरी का समर्थन करते हैं, रोजगार बनाते हैं और ऑस्ट्रेलियाई लोगों की सुरक्षा की रक्षा करते हैं। मिनिस्टर हॉक ने कहा कि एक लाख साठ हज़ार बावन स्थानों का एक पूरा कार्यक्रम देने का मतलब ग्लोबल कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस के कारण ऑनशोर एप्लीकेंट्स के पूल में आना है। इस साल कठिन परिस्थितियों को देखते हुए यह बहुत सफल रहा है। इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के former deputy secretary Abul Rizvi ने कहा कि सरकार बड़ी संख्या में टेम्पररी माइग्रेंट्स के कारण एक पूरा कार्यक्रम दे सकती है जो ऑनशोर पर मौजूद थे। दूसरी बात जो सरकार ने पिछले साल की थी वो यह थी कि उन्होंने पार्टनर वीज़ा बैकलॉग को साफ करना शुरू कर दिया था और असल में अगर सरकार चाहती तो वे उससे कहीं ज़्यादा बड़ा कार्यक्रम दे सकते थे। इक्कीस सितंबर को डिपार्टमेंट ऑफ होम अफेयर्स द्वारा जारी किए गए माइग्रेशन के आंकड़े बताते हैं कि दो हज़ार बीस व इक्कीस में दिए गए कुल परमानेंट रेजिडेंसी वीज़ा में भारतीयों को इक्कीस हज़ार सात सौ इक्यानवे स्थानों के साथ दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा मिला, जो दो हज़ार उन्नीस व बीस में दिए गए वीज़ा की संख्या से लगभग चार हज़ार कम है। दो हज़ार बीस व इक्कीस माइग्रेशन प्रोग्राम ने फैमिली स्ट्रीम में सतहत्तर हज़ार तीन सौ बहत्तर स्थान दिए। पार्टनर वीज़ा उम्मीदवारों को लगभग बहत्तर हज़ार स्थान दिए गए, जिनमें से एक विशाल बहुमत ऑनशोर उम्मीदवारों की थी जो पच्चीस वर्षों में इस कैटेगरी के तहत रिहेबिलिटेट लोगों की संख्या में सबसे बड़ी वृद्धि दर्ज करता है। माइग्रेशन प्रोग्राम रिपोर्ट के अनुसार तीस जून दो हज़ार इक्कीस को पार्टनर कैटेगरी के लिए पाइपलाइन चौंसठ हज़ार एक सौ ग्यारह थी, जो तीस जून दो हज़ार बीस को छियानवे हज़ार तीन सौ इकसठ की पाइपलाइन की तुलना में तैंतीस दशमलव चार प्रतिशत से कम है। उन्होंने कहा कि अगर सरकार दो हज़ार इक्कीस व बाईस में बड़ी संख्या में पार्टनर वीज़ा ग्रांट देना जारी रखती है तो वे उम्मीद कर सकते हैं कि पार्टनर वीज़ा बैकलॉग जल्द कम हो जाएगा।
अगर केवल पिछले वर्ष की संख्या को देखें तो एक लाख से ज़्यादा अपने पार्टनर वीज़ा ग्रांट्स की प्रतीक्षा कर रहे थे, जिनमें से अट्ठाईस हज़ार अभी भी प्रतीक्षा कर रहे हैं। इस बीच हर दिन नए एप्लीकेशंस दर्ज किए जा रहे हैं, जिससे बैकलॉग लगातार बढ़ता जा रहा है। सरकार ने स्किल स्ट्रीम के तहत उनासी हज़ार छह सौ बीस स्थान दिए, जो कुल परिणाम का पचास दशमलव सात प्रतिशत था, जिनमें से कम से कम इकहत्तर प्रतिशत उम्मीदवार ऑनशोर मौजूद थे। इस स्ट्रीम में सबसे ज़्यादा स्थान एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड कैटेगरी के तहत अप्लाई करने वाले एप्लीकेंट्स को दिए गए थे, जिसमें लगभग तेईस हज़ार स्थानों का परिणाम था। उसके बाद state and territory nominated category थी, जिसके तहत लगभग चौदह हज़ार वीज़ा दिए गए थे, जबकि दो हज़ार बीस व इक्कीस में ग्लोबल टैलेंट इंडिपेंडेंट प्रोग्राम के तहत नौ हज़ार पाँच सौ चौरासी वीज़ा दिए गए। संख्याओं को बांटते हुए मिस्टर किले ने कहा कि सरकार ने स्किल्ड माइग्रेशन इनटेक में ज़रूरी कटौती की है, जो अब देश के परमानेंट माइग्रेशन इनटेक के सत्तर प्रतिशत से पचास प्रतिशत से थोड़ा ज़्यादा है। इसमें कोई शक नहीं है कि स्किल्ड माइग्रेशन इनटेक को एक बड़ा झटका लगा है, क्योंकि सरकार ने पिछले साल योजना के स्तर को कम कर दिया था। दो हज़ार इक्कीस व बाईस प्रोग्राम ईयर के लिए योजना स्तरों की घोषणा करते हुए सरकार ने कहा था कि फैमिली और स्किल स्ट्रीम स्थानों को उनके दो हज़ार बीस व इक्कीस प्लानिंग लेवल्स पर बनाए रखा जाएगा, जिसमें ऑनशोर वीज़ा उम्मीदवारों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, जिसमें ऑनशोर पार्टनर वीज़ा पाइपलाइन को कम करना शामिल है। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में इमिग्रेशन से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुंचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने बाहर जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं, तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।